नमस्कार दोस्तों, मैं ब्रजेश, मेरे YouTube चैनल विद्यादान पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम ग्रुप डी के लिए तीसरा सेट हल करेंगे, जो विज्ञान, करंट अफेयर्स और जनरल नॉलेज के साथ होगा। तो शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। <clears throat> आगे बढ़ने के पहले सभी लोग चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे मैं आगे और भी मोटिवेट होकर काम करता रहूँ। तो शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, किस संविधान संशोधन के द्वारा मतदाता की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी? तो इसमें आपको सही आंसर बताना है कि कौन से संविधान संशोधन में ये किया गया था। मैं पूरे ऑप्शन नहीं पढ़ा करूंगा, उसमें समय ज़्यादा लगता है। आप ऑप्शन देख लीजिए, मैं सही आंसर बताऊंगा और जो एक्सप्लेन करने वाली बातें होंगी तो मैं बताऊंगा। तो मतदाता की आयु 21 वर्ष से 18 वर्ष की गई थी संविधान के इकसठवें संविधान संशोधन से। इकसठवां संविधान संशोधन हुआ था अठारह सौ नवासी में और इसके द्वारा मतदाता की आयु 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी। अगले प्रश्न पर आते हैं। निम्नलिखित में से किस एक के द्वारा बहुत पुराने लिखित अभिलेख जो सरलता से पठनीय न हो को पढ़ा जा सकता है, यानी कौन सी किरणों के द्वारा बहुत पुराने अभिलेखों को पढ़ा जाता है? गामा, एक्स या इंफ्रारेड या रेडियो तरंगे, कौन सी सही है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी रेड एक्स किरणें। एक्स किरणों के द्वारा बहुत पुराने शिलालेखों को भी पढ़ा जाता है। आपको पता होना चाहिए कि एक्स किरणों की खोज जो है वो रॉन्टजन ने की थी, इस बात को ध्यान रखना। अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस एक पेट्रोलियम शोधन संयंत्र का उत्पाद न्यूनतम क्वथनांक न्यूनतम है, यानी इनमें से किसका क्वथनांक यानी बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम होता है, सबसे जल्दी कौन सा पिघल जाता है? तो ऑप्शन है केरोसिन, डीजल, गैसोलीन या स्नेहक। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही सबसे सही आंसर है गैसोलीन। गैसोलीन सबसे जल्दी सबसे जल्दी उबल जाता है, या कह सकते हैं कि क्वथनांक इसका सबसे कम होता है। अगले प्रश्न पर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक वायुमंडलीय जोन ओजोन गैस से संबंधित है, यानी सिंपल है कि ओजोन गैस किस मंडल में पाई जाती है, ये बताना है आपको। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है समताप मंडल। ओजोन परत पाई जाती है समताप मंडल के अंदर, समताप समताप मंडल में ये मिलती है। ओजोन का आपको फार्मूला होना चाहिए, ये ओ थ्री ओजोन का फार्मूला होता है। और सबसे निचली परत को आपको पता है क्या कहते हैं, क्षोभ मंडल कहा जाता है। अगले प्रश्न पर आते हैं।
किस प्रदेश के अक्षांशों को कोणी दूरी के संबंध में अभिव्यक्त किया जा सकता है, जाता है? यानी किसी देश के अक्षांश को कोणी दूरी के, कोणी दूरी को किससे नापा जाता है, यानी किसके, किसका बेस लिया जाता है, ये पूछा उसने। भूमध्य रेखा, दक्षिणी ध्रुव, पृथ्वी की ध्रुव, पृथ्वी की धुरी या उत्तरी ध्रुव, इसमें से सही आंसर क्या होगा? तो आप बताएँ। इसका सही आंसर है भूमध्य रेखा। जब हम किसी भी देश को नापते हैं उसके अक्षांश और देशांतर में, तो उसका बेस जो है भूमध्य रेखा को लिया जाता है। भूमध्य रेखा के जरिए ही चीजों को नापा जाता है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा गैस यातायात संकुलित नगरों में भूरी वायु बनाने से संबंधित है? यानी भूरी आयु वायु इसमें से कौन बनाता है? Sulphur dioxide, nitrogen dioxide, carbon di nitrogen oxide, carbon dioxide या कार्बन मोनोऑक्साइड, इसमें से कौन सा सही है? तो भूरी आयु के नाम से जाना जाता है नाइट्रोजन ऑक्साइड को, यानी N O two. N O two को हम भूरी वायु के नाम से भी जानते हैं। आपको पता है कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये जलवायु को गर्म रखती है और कार्बन मोनोऑक्साइड यानी सी ओ से फेफड़ों का रोग हो जाता है। अगले सवाल पे आते हैं, ब्रायोफाइटा प्रकाश संश्लेषी तो नहीं होते, परंतु उनमें संवहनी ऊतक और वास्तविक जड़ें नहीं होती। इससे, इस विशेषता के कारण वो निम्नलिखित में से किससे सदृश हैं? यानी ब्रायोफाइटा में ना तो संवहन ऊतक होते हैं और ना ही वास्तविक जड़ें होती हैं, इस कारण वो किसकी तरह से दिखाई देते हैं? फफूंद की तरह, शैवाल की तरह, टेरिडोफाइट की तरह या एंजियोस्पर्म की तरह। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, शैवाल की तरह। जैसे शैवाल में नहीं होते हैं संवहनी ऊतक और वास्तविक जड़ें, वैसे ही ब्रायोफाइटा के अंदर भी नहीं पाए जाते हैं। आपको पता है ना कि ब्रायोफाइटा को पादप जगत का एम्फीबिया या उभयचर भी कहा जाता है। एक याद रखना कि एक ब्रायोफाइटा होता है, उसका नाम है स्फैग्नम, इसे याद रख सकते हैं, स्फैग्नम। स्फैग्नम ईंधन में, ईंधन के रूप में काम आता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। और एक बात और है कि ब्रायोफाइटा जो होते हैं ये मृदा अपरदन को रोकने के भी काम आते हैं।
अब आते हैं अगले प्रश्न पर। इनमें से कौन सा अंत, इन सम्राटों में कौन अंतिम दिनों में अपने पुत्र का बंदी रहा, यानी कौन से राजा को उसके पुत्र ने बंदी बनाकर रखा हुआ था? ऑप्शन है अकबर, बहादुर शाह जफर, शाहजहां या औरंगजेब। तो इसका सही आंसर आपको पता है ऑप्शन सी शाहजहां। शाहजहां को उसके पुत्र औरंगजेब ने औरंगजेब ने अंतिम समय में आगरा के किले में बंद करके रखा था। आपको पता होना शाहजहां को, शाहजहां के, के बारे में ये बात जानना हो चाहिए, शाहजहां ने आना सिक्का चलाया था ना, जो एक आना, दो आना, आठ आना, आपने पता तो आना सिक्का भी शाहजहां ने चलाया था। और स्थापत्य कला का स्वर्ण युग भी शाहजहां के काल को कहा जाता है। मयूर सिंहासन को भी शाहजहां ने बनवाया था। अगले प्रश्न पर आते हैं। नाखून पॉलिश परिमार्जक यानी रिमूवर में क्या होता है, यानी जो नेल पॉलिश रिमूवर होता है उसमें क्या मिला होता है? एसीटोन, बेंजीन, पेट्रोलियम ईथर या एसिटिक अम्ल, क्या मिला होता है? तो पहला ऑप्शन सही है, ऑप्शन ए एसीटोन, यानी नेल पॉलिश रिमूवर के रूप में एसीटोन का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, यदि एक लघु वर्षा बूंद वायु से होती हुई गिरती है तब, यानी जब वर्षा की बूंद वायु से होते हुए गिरती है तब क्या होता है? तो बताना है, उसका वेग बढ़ता है, उसका वेग घटता है, उसका वेग कुछ समय के लिए बढ़ता है और फिर एक समान हो जाता है, या ऑप्शन डी कुछ समय के लिए अपरिवर्तित वेग से गिरता है और तब उसका वेग बढ़ जाता है। सही क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, वेग कुछ समय के लिए बढ़ता है और उसके बाद वो एक समान गति से गिरता है। अगले प्रश्न पर आते हैं। टेलीविजन के संकेतक सामान्यतः कुछ दूरी के पश्चात निम्नलिखित में से किस कारण प्राप्त नहीं हो पाते हैं? किस कारण से पृथ्वी पर जो टेलीविजन है वो कुछ समय के बाद प्राप्त नहीं होते हैं? कारण क्या है? पृथ्वी की वक्रता, एंटीना की दुर्बलता, संकेतक की दुर्बलता या संकेत का वायु में अवशोषण। इसका सही आंसर क्या है? तो क्योंकि पृथ्वी वक्र के रूप में है, वक्रता के रूप में है, इसीलिए सही से पूरे सिग्नल प्राप्त नहीं हो पाते। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, पृथ्वी की वक्रता के कारण टेलीविजन के पूरी तरह से जो सिग्नल होते हैं वो प्राप्त नहीं हो पाते हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं। इस सवाल में आप क्या बता सकते हैं कि टेलीविजन में प्राथमिक रंगों का उपयोग होता है, तो उन प्राथमिक रंगों का यानी प्राइमरी रंगों का नाम बता सकते हैं। अगर आप ऑप्शन में लिखे तो प्राइमरी रंगों के नाम क्या है?
अगले सवाल, विटामिन ए और उनका विटामिन और उनके रासायनिक नामों को मिलाना है, तो बताएं। विटामिन ए मिलाना चालू करते हैं। विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल, तो अब इसमें हम लगाएंगे ए का टू में। विटामिन बी वन का नाम है थाइमीन, विटामिन सी का नाम है एस्कॉर्बिक एसिड और विटामिन ई का नाम है टोकोफेरॉल। तो इसका सही ऑप्शन आप देखें, ए का टू मीन्स बी या डी हो सकता है और बी का वन, तो बी का वन मतलब ये है ऑप्शन डी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न पर आते हैं। महिला में प्रायः कमी पाई जाती है, औरतों में प्रायः किस चीज़ की कमी होती है? आयोडीन, आयरन, फास्फोरस या कोबाल्ट। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो आपको पता है ना कि महिलाओं को आयरन की गोलियां दी जाती हैं, तो महिलाओं में कमी होती है आयरन की, यानी कि ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। महिलाओं में प्रायः क्या होता है? आयरन की कमी होती है और इसके लिए महिलाओं को याद रखें फोलिक एसिड की गोलियां दी जाती हैं। फोलिक अम्ल, आयरन को बढ़ाने के लिए फोलिक अम्ल का प्रयोग करते हैं, याद रखें फोलिक एसिड। आप कमेंट करके मुझे विटामिन बी ट्वेल्व का नाम बताएं कि उसका रासायनिक नाम क्या होता है। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न है, रबड़ के व्यापारिक वल्कनीकरण में किसका प्रयोग करते हैं? यानी रबड़ का वल्कनीकरण करने के लिए क्या मिलाते हैं? गंधक, कार्बन डाइऑक्साइड, फास्फोरस या सिलेनियम। ये हमेशा पूछा जाने वाला सवाल है, याद रखें। वल्कनीकरण में हम प्रयोग करते हैं सल्फर का, सल्फर मतलब गंधक का उपयोग किया जाता है। ये इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल, अगला सवाल पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस एक के एच टू ओ में विलीन होने पर सबसे तेज ध्वनि निकलती है? यानी अगर कौन सी चीज़ को पानी में डाल दिया जाए तो सबसे तेजी के साथ आवाज़ आती है। तो याद रखें बुझा हुआ चूना, चूने को जब पानी में डाला जाता है, सॉरी बिना बुझा हुआ चूना, यानी कि ऑप्शन डी, जब आप इसमें डालते हैं तो एक तरह की गर्मी निकलती है, आग निकलती है, तो सबसे तेजी के साथ आवाज़ यही निकालता है, बिना बुझा हुआ चूना। अगला सवाल है, लोहे की कील में जंग लगने पर क्या होता है? उसके भार में कमी हो जाती है, उसके भार में वृद्धि होती है, भार में कोई परिवर्तन नहीं होती, अपितु लोहा ऑक्सीकृत हो जाता है, भार में कोई परिवर्तन नहीं होती, अपितु लोहा भी ऑक्सीकृत हो जाता है। इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर आपको पता है ना, जंग लगने पर लोहे का भार बढ़ जाता है, यानी उसके भार में वृद्धि होती है।
अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला, जड़ यानी रूट्स का निर्माण होता है किससे होता है? जड़ों का निर्माण किससे होता है? रेडिकल, प्लूम्यूल या हिंदी में कह सकते हैं मूलांकर, मूलांकुर, प्रांकुर या उपयुक्त दोनों से, या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर क्या होगा? तो याद रखें हमेशा जड़ों का निर्माण होता है मूलांकुर यानी कि रेडिकल के द्वारा ही जड़ों का हमेशा निर्माण होता है। अगले प्रश्न पर आते हैं। लोक लेखा समिति को जुड़वा बहन कहा गया है, यानी लोक लेखा समिति किसकी जुड़वा बहन कहलाती है? लोक लेखा समिति, तो ऑप्शन आप देखिए और इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी प्राकलन समिति। प्राकलन समिति को लोक लेखा समिति की जुड़वा बहन भी कहते हैं। प्राकलन समिति में टोटल 30 सदस्य होते हैं, इस बात को ध्यान रखें आप। लोक लेखा समिति में 22 सदस्य होते हैं। आप मुझे कमेंट में बताएं कि बत-, प्रवर समिति में कितने सदस्य होते हैं, ये बता सकते हैं प्रवर समिति में कितने सदस्य होते हैं। और ये भी बताएं कि लोक सेवा, लोक लेखा समिति के अंदर कितने लोक, लोकसभा के सदस्य होते हैं और कितने राज्यसभा के सदस्य होते हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं। गैल्वेनोमीटर प्रयुक्त होता है, गैल्वेनोमीटर का उपयोग किसमें किया जाता है ये बताएंगे आप। ऑप्शन है प्रकाश की दिशा ज्ञात करने में, विद्युत धारा की दिशा ज्ञात करने में, ध्वनि की दिशा ज्ञात करने में या चुंबकीय प्रेरण की दिशा ज्ञात करने में, किसमें गैल्वेनोमीटर का उपयोग किया जाता है? आसान सा सवाल है। ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, विद्युत धारा की दिशा ज्ञात करने में गैल्वेनोमीटर का प्रयोग करते हैं। अगला सवाल पे आते हैं। जब एक कार मोड़ लेती है तो वह कौन सा बल है जो हमें बस की ओर धक्का देता है? बस की ओर धक्का देने वाला कौन सा बल है? आगे है सेंट्रीपिटल यानी केंद्राभिमुख बल, अपकेंद्रीय बल, घर्षण बल या तनाव, इसमें से कौन सा सही होगा? तो हम, हमें बस में जो धक्का देती है उसका कारण है अपकेंद्रीय बल या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, इसके कारण ही बस की ओर हमें धक्का लगता है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी हरित ग्रह गैस नहीं है? Carbon dioxide, nitrous oxide, methane या नाइट्रोजन, कौन सी हरित ग्रह गैस नहीं है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? नाइट्रोजन। नाइट्रोजन एक हरित ग्रह गैस नहीं है। अगला सवाल है, सोडियम पंप का कार्य क्या है? सोडियम पंप का उपयोग कहाँ किया जाता है? मांसपेशियों के संकुचन में, हृदय की धड़कन में, तंत्रिका के आवेग में या इनमें से कोई नहीं। याद रखें हमेशा कि रक्त धड़कनों जब धड़कनें जब रुक जाती हैं तब उनको चलाने के लिए सोडियम पंप का प्रयोग किया जाता है। इसके लिए इसका आंसर सही है हृदय की धड़कनों में इनका उपयोग करते हैं। अगले सवाल पे आते हैं।
अगला सवाल है, साग, सागों में सबसे अधिक पाया जाने वाला तत्व है। साग में सबसे ज़्यादा क्या मिलता है ये आपको बताना है। फास्फोरस, जिंक, लोहा या कैल्शियम। तो याद रखें जो हरी सब्जियां होती है साग में सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है लोहा। अगले प्रश्न पर आते हैं, विश्व लाफ्टर डे यानी विश्व ठहाका दिवस कब मनाते हैं ये बताना है। दो जनवरी, बारह, पंद्रह जनवरी, दस जनवरी या चौदह जनवरी। तो इसका सही आंसर है दस जनवरी। दस जनवरी को हम मनाते हैं विश्व ठहाका दिवस। अगले सवाल पे आते हैं, नोबेल पुरस्कार निम्नलिखित में से किसके योगदान के लिए नहीं जा, दिया जाता है? सिंपल ये पूछ रहा किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं दिए जाते हैं। तो ऑप्शन है शांति, चिकित्सा, अर्थशास्त्र या कंप्यूटर विज्ञान। बिल्कुल आसान सा सवाल है। तो सही आंसर है कंप्यूटर विज्ञान में नहीं दिया जाता है, यानी कि ऑप्शन डी सही है। कंप्यूटर विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं मिलते हैं। क्या मुझे कमेंट में आप ये बता सकते हैं कि अब की बार 2021 में शांति का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा उष्ण मरुस्थल है? सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है जहां पे बहुत ज़्यादा गर्मियां होती हैं? आटाकामा मरुस्थल, कालाहारी मरुस्थल, सहारा मरुस्थल या थार मरुस्थल। इसका सही आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही, दुनिया का जो सबसे बड़ा मरुस्थल है वो है सहारा मरुस्थल। सहारा मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है और ये पाया जाता है अफ्रीका में। इसका जो क्षेत्रफल है वो है चौरासी लाख वर्ग किलोमीटर, चौरासी लाख वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। क्या आप मुझे ऑप्शन में बता सकते हैं कमेंट में कि आटाकामा मरुस्थल कहाँ पे है? आटाकामा। अगले सवाल पे आते हैं, टू पुस्तक टू लाइव्स के लेखक कौन है? टू लाइव्स पुस्तक किसने लिखी है ये बताना है आपको। तो ऑप्शन देखें, विक्रम सेठ, सलमान रुश्दी, अरुंधति राय या गीता मेहता। इसका सही आंसर क्या है? इसका सही answer option A Vikram Seth. Two lives पुस्तक के लेखक हैं विक्रम सेठ। विक्रम सेठ की और भी कई सारी किताबें हैं याद रखना, जैसे कि a suitable boy, golden gate भी इन्हीं की अच्छी पुस्तकें हैं। और एक किताब याद रखें आप जिसका नाम B S Naipaul, B S Naipaul की एक किताब है जिसका नाम है half a life, half a life, half a life किताब है बी एस नायपाल की। अगले सवाल पे आते हैं, नायलॉन के आविष्कार के साथ निम्नलिखित में से कौन संबंधित है? यानी नायलॉन का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन आप देख लें, मैं आपको आंसर बताता हूं इसका। नायलॉन का आविष्कार किया था डॉक्टर बैलेस एच कैरोथर्स ने। कैरोथर्स ने नायलॉन का आविष्कार किया था, इस बात को याद रखें। अगले सवाल पे आए। चलो अच्छा, कमेंट करके आप मुझे ये बताइए कि फाउंटेन पेन का आविष्कार किसने किया था। अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है, सुब्रोतो कप का संबंध किस खेल से है? यानी सुब्रोतो कप किस खेल में दिया जाता है, ये बताएं आप। हॉकी, फुटबॉल, बास्केटबॉल या बैडमिंटन? तो इसका सही आंसर क्या है? Option B football. Football में दिया जाता है, सुब्रोतो कप दिया जाता है फुटबॉल के खेल में। उबा और उबेर कप दिया जाता है बैडमिंटन में। थॉमस कप दिया जाता है, ये भी बैडमिंटन में दिया जाता है। उबेर और थॉमस कप में इतना अंतर है, उबेर कप महिलाओं के लिए होता है और थॉमस कप पुरुषों के लिए होता है। राइडर कप होता है गोल्फ में। ये बातों को याद रखना। आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में विख्यात व्यक्ति आंग रीता का, आंग रीता शेरपा का निधन हो गया? आंग रीता शेरपा का निधन हो गया, वो किस क्षेत्र से संबंधित थी? आपको ये प्रश्न बताना है। पर्वतारोही, राजनेता, पर्यावरणविद या सो, सोशल एक्टिविस्ट। तो आपको पता है जब भी शेरपा लगा होगा, शेरपा जो पर्वतारोही होते हैं उन्हीं के लिए होता है। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। जिमेक्स का आयोजन भारत और किस देश के बीच हुआ? तो जिमेक्स, जे का मतलब जापान, आई का मतलब इंडिया और एम का मतलब मैरीटाइम एक्सीडेंट यानी कि एक्सरसाइज। तो यहाँ पे इसने किया है, ऑप्शन होना चाहिए जापान, रूस, न्यूजीलैंड, फ्रांस या जापान। तो ऑप्शन सही है जापान के साथ जिमेक्स हुआ। आईएसएफआर रिपोर्ट 2019 के अनुसार सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है? सबसे ज्यादा वनों का क्षेत्रफल किस राज्य में है, ये बताना है आपको। तो अरुणाचल, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या महाराष्ट्र। तो इसका आपको सही आंसर पता है ऑप्शन बी, मध्य प्रदेश में भारत में सबसे ज्यादा वन पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, किस पोर्ट का नाम बदलकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ट्रस्ट कर दिया गया है? किस पोर्ट का नाम बदला गया है? तूतीकोरन, कोलकाता, जवाहरलाल नेहरू या विशाखापट्टनम पोर्ट। तो इसका आंसर आपको पता है option B Visakha Kolkata port का नाम बदलकर कर दिया गया है doctor Shyama Prasad Shyama Prasad Mukherjee port trust. Bharat के किस राज्य या संघ राज्य का स्वास्थ्य में आपातकाल लगाया गया है? यानी स्वास्थ्य आपातकाल भारत के किस राज्य में लगाया गया? कर्नाटक, नई दिल्ली, महाराष्ट्र या उत्तर प्रदेश। तो आपको पता है कि प्रदूषण की वजह से नई दिल्ली में स्वास्थ्य आपातकाल लगाया गया था। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत की पहली किसान रेल किन दो देशों के बीच चली थी? दक्षिण भारत की पहली किसान रेल किन दो, दो किन दो राज्यों स्थानों के बीच में चली थी, ये बताना है आपको।
तो कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु से पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश से दिल्ली या केरल से दिल्ली, आपको ये बताना है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, आंध्र प्रदेश से दिल्ली। आंध्र प्रदेश से दिल्ली के बीच पहली किसान रेल दक्षिण भारत की चलाई गई थी। अगला प्रश्न है कि जून 2020 में माइकल मार्टिन किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं? मैक्सिको, आयरलैंड, न्यूजीलैंड या ब्रिटेन? तो इसका आंसर बिल्कुल आसान सा है। अभी हाल ही में चुने गए थे माइकल मार्टिन, आयरलैंड के प्रधानमंत्री चुने गए थे। अगला सवाल है, छत्तीसवां आसियान शिखर सम्मेलन 2020 कहां पर आयोजित किया गया था? थाईलैंड, फिलीपींस, सिंगापुर या वियतनाम? तो इसका सही आंसर आप बताएं। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, वियतनाम में छत्तीसवां आसियान शिखर सम्मेलन हुआ था। अगला सवाल है कि मीराबाई चानू का संबंध किस खेल से है? मीराबाई चानू को आप अच्छे से जानते हैं, भारोत्तोलन, तैराकी, टेनिस या हॉकी। तो इसका सही आंसर आपको पता ही है। इसका सही आंसर है मीराबाई चानू का संबंध है ऑप्शन ए, भारोत्तोलन से। तो ये थे आपके प्रश्न, उम्मीद है आपको पसंद आए होंगे। प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद।